नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल क्वालिटी गाइडेंस में। आज हम बात करेंगे POLITY के क्वेश्चनों के बारे में, जो बच्चे टेस्ट सीरीज के लिए पूछ रहे थे। हालांकि थोड़ा सा समय लग गया है, ठीक है। इन क्वेश्चन को करने के बाद आपका कोई क्वेश्चन नहीं छूटेगा। ये अलग-अलग पार्ट में होंगे। आज से शुरुआत हो चुकी है, जल्दी कवर करने की इसको कोशिश करेंगे। इसे तीन चार, आज के वीडियो में आपके तीन चार चैप्टर कवर हो जाएंगे POLITY का। आप किसी भी स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो, UPSC की तैयारी कर रहे हो, इन क्वेश्चन को करने के बाद आपको कोई क्वेश्चन नहीं बचेगा, ठीक है। फिलहाल तो नज़दीक में हमारा HCS का एग्जाम है, उसके बाद यूपी का है और उसके बाद राजस्थान का है, ठीक है। देर न करते हुए शुरू करते हैं। इसमें सबसे पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान में है, ये आपके ऑप्शन दे रखे हैं। तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं, आठ अनुसूचियां हैं, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं, बारह शेड्यूल हैं, तीन सौ पचानवे आर्टिकल हैं और दस शेड्यूल हैं, चार सौ पैंसठ अनुच्छेद हैं या फिर बारह अनुसूचियां हैं, ठीक है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और बारह अनुसूचियां, ठीक है, जो बेसिक हैं, यही आपका आंसर होगा। तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं टोटल और बारह अनुसूचियां हैं, थ्री नाइन फाइव आर्टिकल हैं और ट्वेल्व आपके शेड्यूल हैं, जो मूल हैं, जो क्रमांक रूप से हैं, ठीक है। अगर आप इनमें सभी में ए आर्टिकल में बी सी जो आर्टिकलों के होते हैं, जैसे तैंतालीस ए, फोर्टी थ्री बी, ठीक है, ऐसे करके मिलाएंगे तो चार सौ पैंसठ अनुच्छेद हो चुके हैं, ठीक है। अनुसूची आपकी बारह की बारह ही है, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास ये ऑप्शन है तो आपको तीन सौ पचानवे अनुच्छेद ही लगाने हैं, यही आपका ऑप्शन सही माना जाएगा। अगर ये नहीं है तो टोटल ये जितने ज़्यादा हो चुके हैं, ये ए बी सी मिलाकर टोटल ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है। शेड्यूल बारह उतनी की उतनी है। जब हमारा संविधान लागू हुआ था तब तीन सौ पचानवे अनुच्छेद थे और आठ अनुसूचियाँ थी, ठीक है। बाद में तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हुए, दस हुई और अब वर्तमान में बारह हैं। अनुसूचियों के लिए पूरी डिटेल में अगर आपको वीडियो चाहिए वो भी आपको मिल जाएगा, क्योंकि पढ़ाने में ज़्यादा टाइम लगता है, क्वेश्चन बनाने में ज़्यादा टाइम लगता है, ठीक है। ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान को संविधान सभा के द्वारा अंगीकृत कब किया गया था, यानी कि अपनाया कब गया था भारतीय संविधान को, ठीक है। संविधान सभा, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को संविधान सभा के द्वारा कब अपनाया गया था, तो ये डेटा कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ये इसका आंसर हो जाएगा। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था। अंगीकृत, अधिनियमित, आत्मार्पित, तीन शब्दों का वहां पर प्रयोग कर रखा है। और संविधान लागू हुआ था आपको पता ही, गणतंत्र दिवस छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हमारा संविधान लागू हुआ था पूर्ण रूप से। संविधान सभा की जो प्रथम बैठक हुई थी वो हुई थी नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को, प्रथम बैठक हुई थी जो, ठीक है। और जो दूसरी बैठक हुई थी वो हुई थी ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को, ठीक है। तो प्रथम बैठक कई बार क्वेश्चन पूछा गया, नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को प्रथम बैठक हुई थी संविधान सभा की, दूसरी बैठक ग्यारह दिसंबर को हुई थी। अभी इसके अध्यक्ष के बारे में ही पढ़ेंगे।
अगला प्रश्न आ जाएगा आपका, ठीक है, संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? प्रथम बैठक मैं आपको बता चुका हूँ 9 दिसंबर 1946 को। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो इसकी अध्यक्षता की थी डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने, ठीक है। ये अस्थायी अध्यक्ष थे, अस्थायी अध्यक्ष थे उस टाइम, ठीक है, अस्थायी अध्यक्ष, ठीक है। और 11 दिसंबर को जो हुई, दोबारा हुई जो 11 दिसंबर को, उसमें परमानेंट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष इसमें चुन लिया गया था, ठीक है। परमानेंट अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्थायी अध्यक्ष थे इसके, ठीक है। अस्थायी अध्यक्ष थे इसके डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है। भीमराव अंबेडकर जिनका सबसे ज़्यादा योगदान रहा संविधान निर्माण में, ठीक है, प्रारूप समिति के अध्यक्ष भी थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और बी एन राव, ये संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार, संवैधानिक सलाहकार, ठीक है, बी एन राव, ठीक है। बेनेगल नरसिंह राव पूरा नाम है इनका, बेनेगल नरसिंह राव, मैंने शॉर्ट में यहाँ पर लिखा हुआ, बी एन राव भी ज़्यादातर आपको लिखा हुआ यहाँ पर मिलेगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका, संविधान निर्माण के लिए बनाई गई प्रमुख समितियां, ये तो मैं डिटेल में लिख रखा है। फर्स्ट है नियम समिति, संचालन समिति और रियासत समिति, इसके थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये आपको याद रखना है, ठीक है। मैंने डिटेल वैसे ही दे रखी है यहाँ पर। नियम समिति, संचालन समिति, रियासत समिति, इन तीनों में से कोई भी पूछ लिया जाएगा तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। उसके बाद है संघ शक्ति समिति और संघ संविधान समिति। देखिए आपस में जुड़े हुए हैं, संघ शक्ति समिति और संघ संविधान समिति, इसके थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू। और प्रारूप समिति जो सबसे प्रमुख समिति थी जिसका सबसे ज़्यादा योगदान था वो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, उसके अध्यक्ष थे, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं, प्रारूप समिति के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। प्रारूप समिति, इसमें सात सदस्य थे और एक इसमें अध्यक्ष था और छः सदस्य थे, ठीक है। इसमें पूछा गया है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, अध्यक्ष के अलावा कितने थे, तो अध्यक्ष के अलावा पूछेंगे तो छः सदस्य थे, टोटल पूछेंगे तो सात इसमें सदस्य हो गए, यानी कि एक अध्यक्ष हो गया, ठीक है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इसके अध्यक्ष थे। उसके बाद doctor K Munshi, N Gopal Swami Iyengar, Alladi Krishnaswami Ayyar, N Madhavrao, Syed Mohammadullah Mohammad Saadulla और टी टी कृष्णामाचारी, ठीक है, टी टी कृष्णामाचारी। ये क्लियर हो गया यहाँ पर आपका, सात सदस्य हो गए इसमें, ठीक है। जो इसमें टी टी कृष्णामाचारी है वो आए थे डी पी खेतान की जगह, उनकी डेथ हो गई थी, ठीक है, डी पी खेतान की जगह पर आए थे। और जो एन माधव हैं इसमें, ये आए थे बी एल मित्र की जगह, उनकी भी डेथ हो गई थी बी एल मित्र की जगह पर, ठीक है। बाद में यही थी, ये सदस्य पूछ लिए जाते हैं कई बार, अध्यक्ष भी पूछ लिए जाते हैं इनके, ठीक है। क्लियर हो गया।
और संविधान को बनाने में ये क्वेश्चन तो रटा हुआ होना चाहिए वैसे। संविधान निर्माण में आपका दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन, और टोटल इसमें अधिवेशन हुए थे, जो अधिवेशन बुलाए गए थे वो ग्यारह अधिवेशन हुए थे इसमें, ठीक है। उसके बाद है अगला है आपका शेड्यूल से संबंधित है अगला प्रश्न है आपका, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची शेड्यूल स्टेट राज्य उसके नाम उसके राज्य क्षेत्र का ब्यौरा देती है? कौन सी ऐसा शेड्यूल है जो राज्य का उसके नाम का उसके राज्य क्षेत्र एरिया का पूरे का पूरा ब्यौरा देते हैं? तो ये है फर्स्ट शेड्यूल आपका, पहली अनुसूची है जो हमारी, इसके बारे में राज्य, संघ राज्य क्षेत्र, संघ राज्य क्षेत्र और उनके नाम, राज्य क्षेत्रों के एरिया जितने भी हैं वो फर्स्ट शेड्यूल में हमारे दे रखे हैं, ठीक है। ये इसका आंसर है। दूसरी में क्या दे रखा है? दूसरी अनुसूची में क्या दिया हुआ? दूसरी अनुसूची में दे रखा है वेतन, भत्ते, पेंशन, ठीक है। जितने भी आपके अधिकारी हैं, संसद सदस्य हैं, ये सभी के सभी इनके वेतन भत्ते, एमएलए, एमपी सब इनके बारे में वहाँ पर दे रखा है, ठीक है। उसके बाद है तीसरी अनुसूची। तीसरी अनुसूची में क्या दिया हुआ है? तीसरी अनुसूची में दे रखी है शपथ, यानी कि प्रतिज्ञान, यानी कि जो इनके द्वारा ओथ ली जाती है, ठीक है, संसद सदस्य, विधानमंडल के सदस्य सभी के बारे में। चौथी है अनुसूची है फोर्थ शेड्यूल में क्या दे रखा है? जो राज्य और कुछ यूनियन टेरिटरी हैं जो उनका राज्यसभा में स्थानों का आवंटन, ठीक है, राज्यसभा में जो उनको स्थान दे रखे हैं, राज्यसभा में स्थान दिए हुए हैं, तो जहाँ विधानसभा होगी स्थान तो वही होंगे, ये तो बात पता होगी, ठीक है, क्योंकि उन्हीं के द्वारा निर्वाचित होते हैं राज्यसभा के सदस्य। क्लियर हो गया। आगे है भाषा से संबंधित कौन सी अनुसूची है, ठीक है, भाषा से संबंधित, लैंग्वेज से संबंधित कौन सी अनुसूची है? तो ये अनुसूची है आपकी आठवीं, आठवां शेड्यूल है जो वो भाषा से संबंधित है आपका, ठीक है। वर्तमान में कितनी भाषाएं शामिल हैं इसमें? बाईस भाषा इसमें शामिल हैं। लास्ट में बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली को मिला था, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली को बाईस भाषाएं हो चुके हैं टोटल। शुरुआत में चौदह भाषाएं थी। और आगे क्लियर कर लेते हैं। पांचवी अनुसूची में क्या है? पांचवी अनुसूची में जो अनुसूचित और जनजाति क्षेत्र हैं उनके प्रशासन के बारे में है। जो अनुसूचित क्षेत्र हैं और जो जनजाति क्षेत्र हैं, एरिया की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है, इनके प्रशासन के बारे में, आरक्षण की बात नहीं है पर इनके प्रशासन के बारे में। अब छठी अनुसूची में क्या है? इसमें है असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। ये रट लेना है आपको, ये चार हैं। इनके अनुसूचित और जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में देखिए, इनके लिए अलग से व्यवस्था कर रखी है, ये आपको कंफ्यूज नहीं होना यहाँ पर। पांचवी और छठी अनुसूची दोनों की दोनों अनुसूचित और जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन से जुड़ी हुई हैं, लेकिन छठी जो अनुसूची है उसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के क्षेत्रों के बारे में है, ठीक है। और जो पांचवी हैं जो बचे हुए हैं पूरे देश के, उनके बारे में। क्लियर हो गया यहाँ पर, ठीक है। आगे आगे इसमें है एक जो क्लियर करना है वो है ये सातवीं अनुसूची। सातवें शेड्यूल में क्या दिया हुआ है, इसमें लिस्ट दे रखी है, तीन तरह की लिस्ट है इसमें। एक तो है यूनियन लिस्ट, जिसमें संघ सूची, यूनियन लिस्ट इंग्लिश में बता रहा हूँ मैं। दूसरा है राज्य स्टेट लिस्ट, राज्य सूची है, ठीक है। तीसरी है समवर्ती, समवर्ती सूची, ठीक है। ये तीनों की तीनों कंकरेंट लिस्ट है, तीनों की तीनों हैं, ठीक है। तीन सूचियां इसमें दे रखी हैं। संघ सूची है तो यूनियन की है जो, उस पर सेंट्रल गवर्नमेंट कानून बना सकती है, ठीक है। 97 विषय हैं इसमें, ए बी जोड़कर नहीं बता रहा मैं, ए बी जोड़कर 98 हो जाएंगे टोटल। जो बेसिक है मैं बता रहा हूँ, क्वेश्चन उन्हीं पे पूछे जाते हैं। दूसरी है राज्य सूची, जिसमें राज्य कानून बना सकता है, ठीक है। छियासठ है, वैसे कम हो गए इसमें, 59 रह गए हैं, ठीक है। लेकिन बेसिक है मैं वही बता रहा हूँ, फिर बार बार वही चीज़। कंकरेंट लिस्ट है जो, जिसमें सैंतालीस विषय हैं, ठीक है, वर्तमान में जोड़कर बावन हो चुके हैं। आपको ये ज़्यादा याद रखने हैं, इन पे दोनों बना सकते हैं, इसमें सेंटर बना सकता है, इसमें स्टेट बना सकता है, इसमें दोनों बना सकते हैं, ठीक है, ठीक। अगर इनकी पूरी की पूरी डिटेल चाहिए तो अलग से मैं लिस्ट दे दूंगा आपको, ठीक है, कौन कौन से विषय किस किस में, क्योंकि कई बार बहुत गहराई से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है उसमें। क्लियर हो गया। आगे इसी से अनुसूचियों से जुड़ा हुआ है दल बदल कानून कौन सी अनुसूची में है, दल, दल बदल का जो कानून है वो कौन से शेड्यूल में आपका दे रखा है, कौन सी अनुसूची में दिया गया है। तो ये दल बदल का जो आपका कानून है ये दिया गया है दसवीं अनुसूची में। इसका आंसर हो जाएगा आपका बी, दसवें शेड्यूल में। ये कब जोड़ी गई थी? ये जोड़ी गई थी उन्नीस सौ पचासी में, ठीक है, बावन में संविधान संशोधन के द्वारा बाद में जोड़ी गई थी, शुरुआत में तो आठ ही थी, मैंने बताया था आपको, ठीक है। दल बदल के लिए इसमें कानून बनाया गया है। नौवीं अनुसूची है जो, जो सुप्रीम कोर्ट के जुडिशियल रिव्यू से बचाने के लिए इसमें जो कानून है वो डाल दिए जाते हैं, ठीक है। पहले सबसे जो पहले विवाद उठा था वो जी संपत्ति के अधिकार को लेकर कहा, लेकिन वो अब समाप्त हो चुका है। अब आरक्षण से संबंधित और भूमि अधिकार वाले जो कानून हैं, विशिष्ट अधिनियम जिनको बोल देते हैं, विशिष्ट अधिनियम वो इसमें डाले गए, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यावन में फर्स्ट संविधान संशोधन के द्वारा ही इसकी स्थापना हो गई थी। ग्यारहवीं अनुसूची है, ग्यारहवीं अनुसूची किससे जुड़ी हुई है आपकी? ग्यारहवीं अनुसूची जुड़ी है पंचायतें, जिसमें पंचायतें दे रखी हैं, ठीक है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा, ठीक है। और ट्वेंटी नाइन टोटल विषय हैं जिन पर कानून बना सकती है पंचायत। क्लियर हो गया यहाँ पर। बारहवीं अनुसूची किससे जुड़ी हुई है आपकी? ये है नगर पालिकाओं से, नगर पालिका, ठीक है, चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा। ये तो पता ही होगा, तिहत्तरवें के द्वारा पंचायतें जोड़ी गई थी और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा नगर पालिकाएं जोड़ी गई थी। इसमें अट्ठारह विषय हैं टोटल जिन पर म्यूनिसिपैलिटी कानून बना सकती है। क्लियर होगी आपकी अनुसूची यहाँ पर टोटल की टोटल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है इसमें, भारत की संघात्मक व्यवस्था, फेडरल जो सिस्टम है हमारा, ठीक है, किस देश के संविधान से लिया गया है? हमारी जो संघात्मक व्यवस्था है किस देश के संविधान से ली गई? हमारी जो संघीय व्यवस्था है वो ली गई है कनाडा के संविधान से। इसका आंसर हो जाएगा आपका बी, ठीक है। संघीय व्यवस्था हमारी यहाँ से ली गई है, ठीक है, कनाडा के संविधान से। और क्या लिया गया है कनाडा के संविधान से? और लिया गया है मुख्य है अवशिष्ट शक्तियाँ जो केंद्र के पास, अवशिष्ट शक्तियाँ, यानी कि अगर जो अभी हम बात कर रहे थे संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती, अगर इनमें से कोई अलग से विषय है तो वो उस पर कानून बना सकता है सेंटर। जैसे अवशिष्ट शक्तियाँ अमेरिका में कानून बना सकते हैं स्टेट, वहाँ पर स्टेट को ज़्यादा पावर दे रखी है, ठीक है, ये यहाँ पर मुख्य है। और वैसे तो उच्चतम न्यायालय का परामर्श न्याय निर्णय जो होता है वो भी कनाडा के संविधान से है, ज़्यादा चीज़ें यहाँ लिखी नहीं जा सकती। आयरलैंड के संविधान से क्या है? डीपीएसपी, नीति निर्देशक तत्व, नीति निर्देशक तत्व जिनको डीपीएसपी बोल दिया जाता है, ठीक है, ये आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। राष्ट्रपति के निर्वाचन की जो पद्धति है, राष्ट्रपति के निर्वाचन की जो पद्धति है, राष्ट्रपति के निर्वाचन की पद्धति वो भी यहाँ से ली गई है, ठीक है, आयरलैंड के संविधान से, ठीक है। उसके बाद है यूनाइटेड किंगडम। यूनाइटेड किंगडम से तो बहुत कुछ लिया गया है क्योंकि उन्हीं का यहाँ पर रास्ता, ठीक है। मैं वैसे बता देता हूँ, लिखना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, सुन लीजिए आप। एक तो यहाँ से संसदीय शासन प्रणाली, हमारा पूरा पार्लियामेंट सिस्टम यहाँ से लिया गया है। विधि का शासन, इक्वलिटी बिफोर लॉ, ठीक है। पा, पार्लियामेंट सिस्टम है जो हमारा पूरा, मंत्रिमंडलीय प्रणाली पूरी की पूरी, एकल नागरिकता, एक ही नागरिकता होगी, द्विसदनीय प्रणाली, दो सदन होंगे, ठीक है। विधायी प्रक्रिया, संसदीय विशेषाधिकार, परमाधिकार लेख, ये सारा का सारा ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है, यूनाइटेड किंगडम से। संयुक्त राज्य अमेरिका से क्या है, ज़्यादातर जो क्वेश्चन पूछा जाता है संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से वो आता है दो पर। एक तो है मूल अधिकार, फंडामेंटल राइट, मूल अधिकार, ठीक है, प्रथम लिखित संविधान भी है ये, संयुक्त राज्य अमेरिका का संविधान। दूसरा है जुडिशियल रिव्यू, न्यायिक पुनर्वलोकन पे, न्यायिक न्यायिक पुनर्वलोकन पे जो है वो पूछा जाता है। ये सब के सब यहाँ से ले रखे हैं, ठीक है। उसके बाद है राष्ट्रपति पर महाभियोग, महाभियोग भी यहीं से लिया गया है। राष्ट्रपति पर महाभियोग की जो प्रक्रिया वो यहीं से ली गई है। और उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने का जो उपबंध है वो भी यहीं से लिया गया है। क्लियर हो गया यहाँ पर, ठीक है। आगे है भारत के संविधान में सम्मिलित समवर्ती सूची किस देश के संविधान से ली गई है? जो हम ऊपर समवर्ती सूची की बात कर रहे थे, ठीक है, ये ली गई है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। समवर्ती सूची ली गई है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पर। अब है सोवियत संघ से क्या लिया गया है? सोवियत संघ के जो संविधान था उससे लिया गया है मौलिक कर्तव्य, मुख्य है जो मौलिक कर्तव्य, फंडामेंटल ड्यूटी, भाग चार क में, ठीक है। और क्या लिया गया है यहाँ से? इससे लिया गया है सामाजिक आर्थिक राजनीतिक आदर्श है जो, वो भी लिया गया है। जर्मनी के वाइमर संविधान से क्या लिया गया? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। जर्मनी के वाइमर संविधान से लिया गया है आपातकालीन उपबंध, आपातकाल उपबंध और उस समय जो मौलिक अधिकारों का निलंबन, ये भी वहाँ जर्मनी के वाइमर संविधान से लिया गया। जापान से हमने क्या लिया है? जापान के संविधान से लिया गया विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं। आगे है संविधान में संशोधन की प्रक्रिया। संविधान में संशोधन किस प्रकार होगा? संविधान में संशोधन की जो प्रक्रिया है किस देश के संविधान से ली गई है? तो ये लिया गया है दक्षिण अफ्रीका के संविधान से। संविधान में संशोधन की जो प्रक्रिया है वो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से हमने ली है, ठीक है। फ्रांस के संविधान से हमने क्या लिया है? फ्रांस के संविधान से जो उद्देशिका में स्वतंत्रता, समता और बंधुता जो आदर्श है वो वहाँ से लिया गया। और गणराज्य, गणराज्य की अवधारणा कि जो हमारा राज प्रमुख है वो चुना हुआ होना चाहिए, ठीक है। यूनाइटेड किंगडम, यूनाइटेड किंगडम को मैं ऊपर आपको बता ही चुका हूँ, और बाकी बचा हुआ जितना भी है इसमें से तो सभी का सभी है, बाकी दो तिहाई आ जाएगा। भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। संविधान की उद्देशिका, इसको छोटा कर लेते हैं। हम्म अगला प्रश्न है संविधान की उद्देशिका सॉरी, क्लियर कर लेता हूँ मैं यहाँ पर। हम्म, संविधान की उद्देशिका प्रस्तावना के निम्न कथनों पर विचार कीजिए, निम्न में कौन सा सही नहीं है? पंडित नेहरू द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव ही अंगतत्व उद्देशिका बना, बिल्कुल सही है। ये उद्देश्य प्रस्ताव जो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तुत किया था, बाद में वो उद्देशिका का रूप बन गया था, ठीक है। इसकी प्रकार, इसकी जो प्रकृति है उद्देशिका की, प्रस्तावना की बात हो रही है यहाँ पर, जस्टेबल नहीं है, न्याय योग्य नहीं है, यानी कि इसको लागू कराने के लिए आप संविधान में केस दायर नहीं कर सकते, रिट फाइल नहीं कर सकते, वहाँ नहीं जा सकते, इनको लागू कराने के लिए आप कहीं नहीं जा सकते। जैसे मौलिक अधिकारों को लागू कराने के लिए आप कोर्ट में जा सकते हैं, ठीक है। तीसरा, इसका संशोधन नहीं किया जा सकता, ऐसा नहीं है, इसका संशोधन इसमें हो भी चुका है बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा, ठीक है। लेकिन उसमें यह कहा गया कि इसमें कुछ जोड़ा जा सकता है, इसमें से इसका जो मूल सिद्धांत है वो घटाया नहीं जा सकता, ठीक है, ये चीज़ कही गई है। हालांकि जो बेरूबाड़ी केस में कहा गया था उसमें यह कहा गया था कि संविधान इसमें संशोधन नहीं किया जा सकता, लेकिन बाद में कहा गया संशोधन किया जा सकता है, लेकिन इसकी मूल संरचना को नहीं हटाया जा सकता, इसमें कुछ जोड़ा जा सकता है, ठीक है। तो आंसर ये हो जाएगा इसका। इसमें संविधान को अंगीकृत करने की तारीख दे रखी है, बिल्कुल दे रखी है, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, बिल्कुल दी हुई है लास्ट में, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं, बयालीसवें संविधान संशोधन जिसकी हम बात कर रहे थे ऊपर, संविधान संशोधन द्वारा उद्देशिका में जोड़े गए हैं, तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, ठीक है। एकता तो पहले ही था, उसकी जगह अखंडता, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, एकता और अखंडता, मतलब अखंडता, तीन शब्द इसमें जोड़े गए थे, याद रखना है आपको। मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी बयालीसवें संविधान संशोधन को बोला जाता है। उसके आगे है प्रस्तावना में दिया गया है, प्रस्तावना में क्या क्या दिया गया है? सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, बिल्कुल ठीक है, तीन प्रकार का न्याय दे रखा है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की बात की गई है, अगर आपने उद्देशिका पढ़ रखी है। विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, ठीक है, पांच प्रकार की इसमें स्वतंत्रता दी गई है। उद्देशिका की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर, प्रस्तावना की, फंडामेंटल राइट की बात नहीं कर रहे हैं हम यहाँ पर, ठीक है। प्रतिष्ठा और अवसर की समता दे रखी है, बिल्कुल सही है। व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता, ये हम ऊपर बात ही कर रहे थे, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा ई, सभी के सभी इसमें दिए हुए। क्लियर हो गया। आगे है भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ क्या है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। अंतिम अधिकार जनता के पास है, ऐसा नहीं है, ये तो पार्लियामेंट सिस्टम हो गया, मतलब हमारा लोकतंत्र हो गया। भारत की संसदीय शासन है, ऐसा भी नहीं है, संसद की पावर होगी। भारत में प्रधानमंत्री निर्वाचित होता है, नहीं, ये तो संसदीय शासन प्रणाली का वो है, गुण है। भारत में राष्ट्रपति निर्वाचित होता है, बिल्कुल ये है इसका आंसर, रिपब्लिक का आंसर यही होता है। रिपब्लिक अगर पूछा जाएगा, जहां पर देश का प्रमुख शासन का प्रमुख हमारे यहाँ प्रधानमंत्री है, देश का प्रमुख हमारे यहाँ राष्ट्रपति। जहाँ देश का प्रमुख है जो निर्वाचित होता है वो रिपब्लिक होता है। जैसे ब्रिटेन में राज जो प्रमुख है वो राजा या रानी होता है वहाँ पर, वो रिपब्लिक नहीं है, ठीक है। उसके आगे है भारत, भारत के संदर्भ में कौन धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है? ठीक है, धर्मनिरपेक्ष जो हमारी उद्देशिका में भी आया है धर्मनिरपेक्ष शब्द, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है का सही भाव, इसका मतलब क्या है? भारत में अनेक धर्म है, बिल्कुल है। भारतीयों को धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त है, बिल्कुल प्राप्त है। धर्म पालन व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर है, बिल्कुल। भारत में राज्य का अपना कोई धर्म नहीं है, बिल्कुल सही। धर्मनिरपेक्ष का ये होता है कि राज्य का अपना कोई धर्म नहीं है, ना ही वो किसी धर्म का पोषण करता है। हाँ, सभी को अपने अपने धर्म को व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर करता है, किसी धर्म को मानता है नहीं मानता है, या नास्तिक है, जो भी है, ठीक है। तो इसका आंसर ये है। इनके क्वेश्चन आते हैं आपको, ये इनके आंसर आपको ध्यान से देने हैं, ये आपको किसी वैसे बुक में नहीं मिलेंगे, ठीक है। उसके आगे है भारत संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत क्या है? राज्यों का समूह है, राज्यों का फेडरेशन है, राज्यों का कन्फेडरेशन है या राज्यों का यूनियन है। हिंदी में अगर आप पढ़ेंगे बेयर एक्ट तो उसमें राज्यों का संघ, लेकिन संघ की जगह वहाँ यूनियन शब्द का प्रयोग किया गया, राज्यों का यूनियन है, तो इसका आंसर हो जाएगा ये। हालांकि वहाँ पर फेडरेशन लिखा जा सकता था इंग्लिश में, लेकिन वहाँ पर आपको ध्यान देना है यूनियन है, क्योंकि भारत के किसी भी प्रांत को उससे अलग होने का अधिकार नहीं है। इस पर बहुत लंबी बहस हुई थी, ठीक है, संसद में भी और बाद में भी, ठीक है। राज्यों का यूनियन है, तो इसका आंसर ये हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न है, संघ में यानी कि देश में संघ में नए राज्यों का प्रवेश, उनकी स्थापना और निर्माण, यानी कि राज्यों को प्रवेश देने के लिए, राज्यों की स्थापना करने के लिए और राज्यों का निर्माण द्वारा नए राज्य बनाने के लिए, एक राज्य से दो राज्यों को जोड़कर या एक राज्य में से दूसरा राज्य निकालकर, इसकी सबकी पावर शक्ति निहित किसमें है? तो ये इसका आंसर हो जाएगा आपका संसद में, ठीक है। संसद में इसकी पूरी शक्ति दे रखी है, नए राज्यों को बढ़ा सकती है, किसी का क्षेत्र बढ़ा, बढ़ा सकती है, किसी राज्य का क्षेत्र घटा सकती है, किसी के नाम में परिवर्तन कर सकती है। तो ये शक्ति राष्ट्र संसद में है, बाद में इस पर सिग्नेचर राष्ट्रपति को होते हैं, ठीक है। राज्य पुनर्गठन आयोग, जिससे राज्यों का निर्माण हुआ था, राज्य पुनर्गठन आयोग जो भाषाई आधार पर डिमांड, आगे करें क्वेश्चन। राज्य पुनर्गठन आयोग ने 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, उन्नीस सौ छप्पन को सॉरी, कितने राज्य और कितने संघ बनाए थे? ठीक है, पहली बात तो ये है, राज्य पुनर्गठन आयोग जो बनाया गया था फजल अली की अध्यक्षता में बनाया गया था, फजल अली की अध्यक्षता में, ठीक है। जब भाषाई आधार पर राज्यों का डिमांड उठने लगी थी, भाषाई आधार पर राज्यों को बनाने की डिमांड सबसे ज़्यादा उठने लगी थी, और ये डिमांड आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में बहुत ज़्यादा उठी थी। अब तो अलग अलग हो गया, इस टाइम मद्रास राज्य था ये, ठीक है। तो राज्य पुनर्गठन आयोग की बनाया गया था उन्नीस सौ तिरपन में, बाद में इन्होंने उन्नीस सौ पचपन में अपनी रिपोर्ट सौंपी थी, ठीक है। तो राज्य पुनर्गठन आयोग ने एक सौ उन्नीस सौ छठों कितने राज्य बनाए थे, ये लागू कर दी गई थी एक नवंबर उन्नीस सौ इस रिपोर्ट, ठीक है। तो इन्होंने जो राज्य का जो ब्यौरा दिया था वो दिया था चौदह राज्य और छः संघ राज्य, ठीक है। इन्होंने अपनी रिपोर्ट में जो दिया था। बनाए कितने गए थे? बनाए गए थे सोलह राज्य और तीन संघ राज्य क्षेत्र, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ पर। उसके आधार आगे है भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य। भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था आंध्र प्रदेश, उन्नीस सौ तिरपन में ही हो गया था, ठीक है। भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य, राज्य पुनर्गठन आयोग से पहले ही हो गया था, ठीक है। राज्य पुनर्गठन आयोग ने कहा था कि भाषा आधार पर राज्यों का गठन नहीं किया जाना चाहिए, लेकिन इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, इसलिए इनको निर्माण करना हमारी मजबूरी है। दूसरा है कि इसके साथ साथ हमें प्रशासनिक और सांस्कृतिक चीज़ों को भी देख करके ध्यान में रखना चाहिए निर्माण करते समय। उसके बाद गुजरात और महाराष्ट्र, ये हुए थे बम्बई प्रांत से अलग, ठीक है। ये तो उन्नीस सौ साठ में बम्बई प्रांत को मतलब विभाजित कर दिया गया था गुजराती भाषा में और मराठी भाषा में, ठीक है। गुजरात और ये अलग हो गए थे। नागालैंड को मान्यता मिली उन्नीस सौ बासठ में। पंजाब राज्य का विभाजन हुआ था जिसमें हमारा हरियाणा बना था, ठीक है, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। क्लियर हो गया यहाँ पर सारे के सारे, ठीक है। आगे है सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा। पूर्ण राज्य के दर्जे की बात है यहाँ पर, पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। पहले से सह राज्य का दर्जा भी दिया गया था, सिक्किम एक अलग देश था, पहले से सह राज्य का दर्जा दिया गया था, बाद में इसे पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। तो पूर्ण राज्य का दर्जा इसे दिया गया था छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। छत्तीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचहत्तर के द्वारा इसे पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। सह राज्य का दर्जा इसे दिया गया था पैंतीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौहत्तर के द्वारा, सह राज्य, ठीक है, ये अलग देश था। बयालीसवें संविधान संशोधन को तो मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है, जिसके द्वारा सबसे ज़्यादा बदलाव हुआ था। आगे है निम्न में से निम्न में से संघ राज्यों को, किस संघ राज्यों को, सॉरी, किस संघ राज्यों को उन्नीस सौ इकहत्तर में पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था, यानी कि संघ राज्य यूनियन टेरिटरी था वो पहले, उसे पूर्ण राज्य का दर्जा उन्नीस सौ इकहत्तर में दिया गया था। ठीक है, तो ये दिया गया था आपका हिमाचल प्रदेश को। हिमाचल प्रदेश को उन्नीस सौ इकहत्तर में पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया था। ठीक है, क्लियर हो गया। अब राज्यों का मैं आपको यहाँ पर डिटेल ही दे देता हूँ पूरी की पूरी, ये पूरी की पूरी डिटेल मैं आपको दे देता हूँ। राज्यों का निर्माण, ये आपको रट्टा मार लेना है, फोटो खींचना चाहिए, स्क्रीनशॉट लेना चाहिए, ले सकते हैं। आंध्र प्रदेश भाषाई आधार पर हुआ था सबसे पहले अलग उन्नीस सौ तिरपन में। मद्रास राज्य था, बाद में तमिल भाषी क्षेत्र तमिलनाडु बन गया था, ठीक है, और तेलुगु भाषी क्षेत्र आंध्र प्रदेश, ठीक है। महाराष्ट्र और गुजरात मुंबई प्रांत से अलग हुए थे उन्नीस सौ साठ में। नागालैंड को उन्नीस सौ तिरसठ में, बासठ, बासठ या तिरसठ में दर्जा दिया गया था, बासठ में वैसे कई जगह अधिनियम बासठ में है, तिरसठ में बना था, ठीक है। और हरियाणा राज्य है जो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को बना है। मणिपुर और त्रिपुरा उन्नीस सौ बहत्तर में, और मेघालय और सिक्किम उन्नीस सौ पचहत्तर में। तीन राज्य मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और गोवा, ठीक है। राज्यों की बात है यहाँ पर, पहले इनको अलग अलग दर्जे भी दिए हुए थे, ठीक है, उन्नीस सौ सतासी में। ये डेट आपको याद रखनी है सारी की सारी, ठीक है। कई बार सीक्वेंस पूछ लेते हैं। आगे है, ये तो बाद में बने थे, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड दो हज़ार में, तेलंगाना दो हज़ार चौदह में बना है जून में, ठीक है। और ये जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख यूटी यूनियन टेरिटरी जिन्हें बनाया गया है दो हज़ार उन्नीस में अक्टूबर में, इकतीस अक्टूबर, ठीक है। तो ये राज्य यहाँ पर क्लियर हो गया आपके कौन से कब बने हैं, ठीक है। अनुसूचना शेड्यूल भी क्लियर होगी और प्रियम्बल भी आपकी क्लियर होगी, ठीक है। जितना जल्दी हो सकेगा मैं अगला वीडियो बनाऊंगा, और इसमें कोई कमी आपको नज़र आ रही हो, कोई कमी पेशी रह गई हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, या कोई और चीज़ आपको चाहिए हो, ठीक है, और किसी क्वेश्चन आपको चाहिए हो, ठीक है, और कोई भी इंक्वायरी आपको पूछनी हो। बाकी तैयारी करते रहिए, एग्ज़ाम पक्का होगा, ठीक है। देखने और सुनने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।